Hello student, eleven standard computer subject Alpesh sir के साथ। स्टूडेंट, हमने फर्स्ट चैप्टर मल्टीमीडिया देखा, उसमें हमने मल्टीमीडिया के एलिमेंट थे ऑडियो, टेक्स्ट, वीडियो, ग्राफिक्स उसकी बात की थी। उसमें वीडियो में एनिमेशन टॉपिक था, तो मैंने बोला था आपको एनिमेशन भी क्रिएट करना है। तो उसमें एक टॉपिक था एनिमेशन में, एक टॉपिक ऐसा था टू डी और थ्री डी। तो टू डी में कौन से कौन से सॉफ्टवेयर आते थे और थ्री डी में कौन से आते थे। तो थ्री डी की बात की थी तब थ्री डी में माया, ब्लेंडर, थ्री डी मैक्स। जब थ्री डी सॉफ्टवेयर है, इस सॉफ्टवेयर का यूज़ करोगे तो उसमें जो एनिमेशन बनने वाला है वो थ्री डी इफेक्टिंग बनेगा। माया लो या थ्री डी मैक्स, ब्लेंडर, वो तीन आपको याद रखने थे। टू डी में कौन से थे? तो टू डी में आप जो ड्रॉ करोगे, टू डी में माइक्रोमीडिया फ्लैश, पेंसिल और आपकी जो स्क्रीन पे दिख रहा है थर्ड वाला स्विंग विंग, तो ये तीनों है वो एनिमेशन टू डी क्रिएट होगा। इसमें आप जो भी क्रिएट करोगे टू डी, तो आपको पढ़ना कौन सा है, टू डी वाला। तो थ्री डी आपको नहीं पढ़ना है। तो टू डी एनिमेशन क्रिएट होगा, उसकी बात हम करने वाले हैं। तो एनिमेशन टूल जो यहाँ स्टार्ट हो रहा है, तो आपको चैप्टर नंबर वन तो आपको याद रखना ही है, लेकिन टू भी इतना ही मोस्ट इम्पोर्टेंट है, I am P है, क्योंकि यहाँ जो सॉफ्टवेयर प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है उसका इंट्रोडक्शन है चैप्टर नंबर टू में। बाद में उसका प्रैक्टिकल है वो थर्ड, फोर और फाइव, फाइव तक ही ये एनिमेशन ही कंटिन्यू रहने वाला है। तो थ्री और फोर और फाइव का जो एम सी क्यू है वो टू में आने वाले हैं, इसलिए यहाँ पे हम ज़्यादा फोकस रखेंगे चैप्टर नंबर टू पे। तो यहाँ पे मैंने जो बात की उसमें से ऑथोरिंग टूल आपको तीन है, वो ये आपको याद रखना है। ओके, कार्ड और page base, icon and event, time base. तो तीन में से हमें पढ़ना है टाइम बेस ही, लेकिन हमें कार्ड और पेज की डेफिनेशन याद रखनी पड़ेगी, उसमें कौन से प्रोग्राम और सॉफ्टवेयर आ रहे हैं उसको आपको याद रखना पड़ेगा। आइकन और इवेंट भी है, आपको उसकी डेफिनेशन याद रखनी पड़ेगी, उसका भी टाइम बेस हमें पढ़ना है। तो पहले हम कार्ड और पेज बेस टूल की बात करने वाले हैं। कार्ड और पेज बेस ऑथरिंग टूल, उसमें क्या होता है स्टूडेंट, जब आप डिज़ाइन करोगे तो आपको कोई बुक बनानी है, कोई बुक क्रिएट करनी है एनिमेशन में, या उसका page one by one create करना क्रिएट करना है, तब ये कार्ड और पेज का यूज़ होता है। तो आपको वो भी एमसीक्यू याद रखना है।
वो टूल्स के प्रोग्राम कौन से हैं तो वो भी आपको याद रखना है। हाइपर कार्ड और मल्टीमीडिया कौन से होते हैं? हाइपर कार्ड और मल्टीमीडिया। स्टूडेंट ए एम सी का I am P है, आपको ऐसा भी पूछा जाता है कि हाइपर कार्ड एग्जाम्पल किसका है, तो कार्ड और पेज बेस का। मल्टीमीडिया किसका है, कार्ड और पेज। ऐसा भी एमसीक्यू हो सकता है, कार्ड और पेज टूल्स का एग्जाम्पल बताइए, सॉफ्टवेयर कौन से है, तो हाइपर कार्ड और मल्टीमीडिया। तो इस पैराग्राफ में I am P M C Q है, उसका यूज़ क्या होता है, तो आप बुक क्रिएट करते हो तो उसमें पेज डिज़ाइन करना है, वन बाय वन पेज आपको एनिमेशन में रखने हैं। ओके, तो इस कार्ड और पेज का आप यूज़ करोगे। इसका सॉफ्टवेयर कौन से है, तो दो सॉफ्टवेयर है वो आपको याद रखने हैं। तो हम इवेंट की बात करेंगे अब, आइकन और इवेंट, आइकन और इवेंट की बात करते हैं। उसमें फोकस रहेगा ऑब्जेक्ट पे। कहाँ पे रहेगा? ऑब्जेक्ट पे। तो आप जो भी क्रिएट कर रहे हो सब ऑब्जेक्ट पे ही, ऑब्जेक्ट कुछ प्रोसेस करेगा तभी एक वर्क होगा। तो उसको ऑब्जेक्ट को आपको सेंटर में रख के आपको कवर करना है, तो उसके लिए आइकन और इवेंट बेस का ही यूज़ होगा। उसमें आप एग्जाम्पल सॉफ्टवेयर ले लो तो ऑथरवेयर और आइकन ऑथरवेयर, कौन से कौन से है? ऑथरवेयर और आइकन ऑथरवेयर। तो वो भी आप कंफ्यूजन मत होना कि दोनों सॉफ्टवेयर कौन से आइकन और इवेंट के हैं, वो दोनों कौन के थे, कार्ड और पोस्ट के। हमें जो पढ़ना है वो टाइम बेस पढ़ना है, क्योंकि एनिमेशन होता है वो टाइम बेस ही होता है। तो आप जो भी एनिमेशन बनाओगे उसमें टाइम बेस सेट करना पड़ेगा। आपको पता है, एग्जाम्पल आपको कोई एक गेम की बात करें, बास्केटबॉल की बात करते हैं। बास्केटबॉल में क्या होता है, जो बॉल हो बाउंस होके वो बास्केट में जाता है। तो आपको स्टार्ट में टाइम रखना है कि मुझे वन टाइम वन सेकंड में यहाँ बॉल है और टू सेकंड या फाइव सेकंड या वन मिनट में कहाँ जाएगा बॉल, वो बास्केट में। तो आपको वो टाइमिंग सेट करना है, तो टाइम बेस हमें पढ़ना है। तो ऐसा ही एनिमेशन आएगा कि आपको जो एनिमेशन है वो कहाँ से कहाँ ले जाना है। आप एग्जांपल बर्ड, कोई बर्ड्स की बात करते हैं तो वो फ्लाइंग करके कहाँ जा रहा है, तो उसको आपको टाइमिंग सेट करना पड़ेगा। बॉल आप क्रिएट किया तो बॉल क्रिकेट आप गेम एनिमेशन बना रहे हो तो बॉल कहाँ से कहाँ जाने वाला है वो टाइम सेट करना पड़ेगा। तो ऐसा ही यहाँ, यहाँ पे हम टाइम बेस पढ़ने वाले हैं। उसमें सॉफ्टवेयर कौन से आते हैं, तो जो पढ़ रहे हैं वही है, सिंफिंग है, पेंसिल है, फ्लैश है और डायरेक्टर है। तो उसमें से हमें पेंसिल, फ्लैश और डायरेक्टर नहीं पढ़ना है। टू डी वाला जो एनिमेशन है सिंफिंग, उसकी टाइम बेस, उसमें टाइम सेट करना पड़ेगा और वही पढ़ना है। There are many multimedia tools available market. Market में आपको पता है, मतलब मीन्स ऑनलाइन आपको मार्केट में फ्री में मिलते हैं, ओके, और आपको पेमेंट भी देना पड़ता है। सॉफ्टवेयर कितने भी है तो फ्री वाले जो होते हैं उसे ओपन सोर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ओपन सोर्स। तो जो ओपन सोर्स हो, एनिमेशन हो, वो फ्री में मिलते हैं। तो यहाँ पे आपको इंटरनेट पे जो इजी मिल रहे हैं वो पेंसिल और सिंगफिंग है। तो हमें सिंगफिंग पढ़ना है, लेकिन हमें ये दोनों की हिस्ट्री जाननी है। तो हमें पेंसिल का क्या यूज़ होगा, वो सॉफ्टवेयर का नाम है, प्रोग्राम का नाम है, उसमें आप ड्राइंग कर सकते हो। और सिंगफिंग जो प्रोग्राम है उसका यूज़ क्या होगा, इंट्रोडक्शन, तो उसमें क्या क्या डिज़ाइन होगा, तो उसमें आप कैसे एनिमेशन बना सकते हो। आप ड्राइंग करके ही आपको उसमें एनिमेशन बनाना है, तो वो भी कैसे वर्क होगा, उसमें क्या रन कर सकते हो, ओके, वो कब क्रिएट हुआ उसकी हम बात करने वाले हो, कैसे वो रन होगा और कैसे इंस्टॉल होगा उसकी भी बात करने वाले स्टूडेंट यहाँ तक ही रखते हैं। ये सब पैराग्राफ आप रीड कर लेना, आईएमपी है, सब टॉपिक आईएमपी है। आगे से हम पेंसिल और सिंगफिंग की बात करने वाले हैं, उसकी बात करने वाले हैं, हिस्ट्री जो उसकी होगी थियरी वो पढ़ने वाले हैं स्टूडेंट। यहाँ तक हम रखते हैं।